हेलो दोस्तों, आज हम बनाएँगे ब्रेड और आलू से बहुत ही टेस्टी नाश्ता। तो आप इस नाश्ते को कभी भी बना के खा सकते हैं जब भी हल्की फुल्की भूख हो। तो मैं हूँ यशोदा और Yashoda Raturi Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। तो ये हमने कढ़ाई गरम कर ली है, उसमें हमने एक चम्मच तेल डाला है, थोड़ा सा जीरा डाल लेंगे, जीरे को हल्का सा भून लेंगे। उसके बाद दो हरी मिर्ची हमने काट के डाल दी है, हरी मिर्ची को भी थोड़ा सा भून लेंगे हल्की सी। उसके बाद ये दो आलू मीडियम साइज़ के हमने उबाल लिए थे और काटे थे, कांटे से हमने मैश कर दिए थे अच्छी तरह बारीक से। तो इसको मिक्स कर लेते हैं, भून लेते हैं इन आलू को थोड़ा सा। उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा स्वाद के अनुसार नमक डाल लेंगे, हल्का सा हल्दी पाउडर डाल लेंगे। ज़्यादा मसाला हम यूज़ नहीं कर रहे हैं। तो ये हम थोड़ा सा ये चाट मसाला डाल रहे हैं हल्का सा, इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। थोड़ा सा जीरा पाउडर डाल रहे हैं और धनिया की पत्तियाँ डाल लेंगे और इसको अच्छी तरह से भून के अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो ऐसे करके गैस को हम मीडियम पे ही रखेंगे। तो बहुत ही टेस्टी नाश्ता ये बन के तैयार होएगा। तो ये हमने तैयार कर दिया, गैस को कर देंगे बंद। उसके बाद एक बाउल ले लेंगे और उसमें हम पौन कप आटा ले रहे हैं। तो आटे में थोड़ा सा नमक डाल लेंगे और थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल लेंगे। इसको मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें थोड़ा थोड़ा सा हम पानी डालेंगे। हल्का हल्का पानी डाल के हम इसको, इसका घोल बना लेंगे। गुठलियाँ ना रहें इसलिए थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसे घोलते रहेंगे, मिक्स करते रहेंगे। तो ये आप देखिए ऐसे ही घोल हमें बिल्कुल चाहिए। तो उसके बाद एक प्लेट हम ले लेते हैं और ये हमने दो ब्रेड का ब्रेड क्रम्स बना लिए थे, ग्राइंड कर लिया था ब्रेड को, तो ये तैयार कर दिया हमने। उसके बाद एक ब्रेड ले लेते हैं और जो हमने आलू का मसाला बनाया था वो हम इस पे ब्रेड पे लगा लेंगे। तो पूरी ब्रेड पे फैला के अच्छी तरह से हम इससे मसाले को अच्छी तरह सेट कर लेंगे। ऐसे करके आप चाहे तो हाथ से भी सेट कर सकते हैं इसे। तो ये हमने हाथ से पूरी, पूरे ब्रेड पे सेट कर दिया है। उसके बाद ये कटर ले लेंगे हम और इसकी कटिंग कर लेंगे। ऐसे हमें ये चार पीस कर लेंगे इसके। तो ऐसे करके ये चकोर चकोर चार पीस हमने कर लिए हैं। तो ये आप देखिए बिल्कुल कितने अच्छे पीस बन के तैयार हुए हैं। उसके बाद जो घोल हमने आटे का बनाया था उसमें हम डाल देंगे एक एक पीस करके। ये ऐसे करके डुबो के अच्छी तरह से कोटिंग कर लेंगे इसमें, दोनों साइड उलट पलट करके, और इसको निकाल लेंगे। कांटे से ही करेंगे हम ताकि इस पर ये बैटर ना रहे। उसके बाद ये ब्रेड क्रम्स जो बनाया था हमने उसमें लगा लेंगे इसको अच्छी तरह से, इसमें भी कोटिंग कर लेंगे इसकी क्रम्स की।
तो ये ऐसे करके हाथों से अच्छी तरह से इसे दबा के, ताकि ये निकले ना। तो सारे ही हम इसी तरीके से तैयार कर लेंगे। उसके बाद हमने गैस में, कढ़ाई में तेल गरम कर लिया है। गैस को मीडियम पे ही रखेंगे, जितने भी कढ़ाई में आएँगे उतने हम डाल लेंगे और मीडियम में ही इसे बनने देंगे। अगर हम इसे तेज़ करेंगे गैस को तो ब्रेड हल्की होती है, एकदम से जल जाएँगी, इसलिए हम लो फ्लेम पे ही, मीडियम फ्लेम पे ही इसे हल्का गोल्डन गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। हल्का हल्का तेल हम इसके ऊपर डाल लेंगे ताकि ये ऊपर से भी पक जाए। तो ये आप देखिए इसमें कलर आने लग गया है, पलट लेते हैं इनको। तो ऐसे ही उलट पलट करके हमने दो तीन बार में इन्हें अच्छा करारा नाश्ता बना के बिल्कुल तैयार कर दिया है। तो ये अच्छा कलर भी इसमें आ गया है। वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और कमेंट में हमें ज़रूर बताएँ कि आपको ये नाश्ता कैसा लगा। बेल आइकन ज़रूर दबा दें, जो आने वाली वीडियो होगी वो सबसे पहले आपके पास पहुंचेगी। तो ये आप देखिए नाश्ता हमारा जितना भी हमारे पास बैटर बचा हुआ है, जितना भी मटेरियल है वो हम ऐसे ही बना लेंगे। तो ये आप देखिए कितना अच्छा कलर इसमें आया है। तो ऐसे ही बना के हम सारा तैयार कर लेंगे। आप कभी भी हल्की फुल्की भूख हो या बच्चों के लिए, टिफ़िन के लिए आप आराम से इसे बना सकते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। पाँच सात मिनट में ही बन के ये बिल्कुल तैयार हो जाता है। तो ये आप देखिए हम तोड़ के आपको दिखाते हैं कितना टेस्टी लग रहा है देखने में ही, खाने में तो और भी अच्छा टेस्टी लगता है। Thank you.